omshanti. 18 दिसंबर की शुरुआत में आपका स्वागत है। समर्थ संकल्प मतलब कि ताकतवर संकल्प। तो ताकतवर संकल्प अगर हम करते हैं तो हमारा जमा का खाता बढ़ता है ना? जैसे कि अगर हम ताकतवर खाना खाते हैं तो हमारे अंदर ताकत बढ़ती है शरीर में। तो वैसे ही ताकतवर संकल्प करने से हम जमा करते हैं शक्ति। तो परमात्मा कहते हैं समर्थ संकल्पों द्वारा जमा का खाता बढ़ाने वाले होलीहंस भवा। होलीहंस क्या करता है? पवित्र चीज़ें उठाता है, कंकड़ नहीं उठाता है, वो मोती उठाता है। तो हमें भी कंकड़ नहीं उठाने, बुरे संकल्प, बुरी चीज़ें, बुरी बातें, बुरी आदतें औरों की नहीं उठानी, हमें अच्छी आदतें, अच्छे संकल्प, अच्छी चीज़ें उठानी औरों की। जैसे हंस कंकड़ और रतन को अलग करते हैं, ऐसे आप होलीहंस अर्थात समर्थ और व्यर्थ को परखने वाले। ऐसे आप होलीहंस अर्थात समर्थ और व्यर्थ को परखने वाले कि क्या बेकार की बातें हैं, क्या अच्छी बातें हैं। जैसे हंस कभी कंकड़ को चुग नहीं सकते, मतलब कि बेकार की बातें, व्यर्थ बातें, किसी की कमियां, कमजोरियों की बातें, किसने क्या किया, क्या बोला, वो नहीं, अलग करके रख देते हैं, छोड़ देते हैं, ग्रहण नहीं करते। ऐसे आप होलीहंस व्यर्थ को छोड़ समर्थ संकल्पों को धारण करते हो। मतलब कि कहीं पर नेगेटिव बातें चल रही हैं, आप वहाँ से दूर हो जाओगे, या अगर आप शक्ति यूज़ करते हो तो आप लोग जो नेगेटिव बातें कर रहे हैं उनको आप पॉजिटिव में परिवर्तन कर दोगे, उनको बोलोगे नहीं, ये नहीं, हमें ऐसे सोचना चाहिए। व्यर्थ तो बहुत समय सुना है ना, हमने तिरसठ जन्म, सिक्सटी थ्री जन्म हमने व्यर्थ बातें सुनी, जब से हमारे अंदर काम क्रोध लोभ अहंकार बढ़ना शुरू हुआ। बोला, किया, लेकिन उसके परिणाम में सब कुछ गवाया, मन बुद्धि ताकत कम होनी शुरू हुई आत्मा की। अब गंवाने वाले नहीं, जमा का खाता बढ़ाने वाले हो। परमात्मा ने जब गाइडेंस दी कि भैया आप आत्मा हो तो आत्मिक संकल्प करो, शरीर के अनुसार काम करो, लोभ अहंकार के संकल्पों में मत फंसो, तो फिर हमारे अंदर व्यर्थ कम हुआ, आत्मा की ताकत रोशनी बढ़नी शुरू हुई। यही तरीका है। दिन भर देखना है कि मैं क्या व्यर्थ बोलता हूँ, बोलती हूँ आत्मा, और क्या समर्थ, उसको परिवर्तन करना है। ये आदत बढ़ानी नहीं तो फिर क्या होगा, आत्मा के अंदर ताकत नहीं बढ़ेगी। आत्मा का अगर व्यर्थ जाता रहेगा तो आत्मा के जो व्याधियाँ आई हुई हैं, बीमारियाँ हैं, वो भी ठीक नहीं होती हैं। तो व्यर्थ मुक्त तो तंदुरुस्त। omshanti इसके साथ।